सत्तर साल तक देश की राजनीति में एक छत्र राज्य करने वाली कांग्रेस की स्थिति इस समय भगदड़ कांग्रेस के अंदर मची हुई है। आखिरकार ये स्थिति क्यों हो रही है? बात करते हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुरेश पचौरी साहब से। पचौरी साहब, ये क्या हो रहा है? न भूतो न भविष्य ऐसी स्थिति कल्पना भी थी क्या?
देखिए, इसका सबसे बड़ा कारण है भाजपा का संकल्प और मोदी जी की गारंटी। प्रधानमंत्री मोदी जी जो कहते हैं वो करते हैं। जैसा कहा गया है कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। उन्होंने जो वादे इस देश की जनता से समय समय पर किए, उन वादों को पूरा करने के लिए उन्होंने कदम उठाए। चाहे धारा 370 की बात हो, चाहे सीएए की बात हो, चाहे उज्ज्वला योजना की बात हो, चाहे प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की बात हो, चाहे अभी संकल्प पत्र में जो उन्होंने बात कही है कि सत्तर वर्ष से ऊपर के लोगों को पाँच लाख रुपए तक का मुफ़्त उपचार कराएँगे, सब गरीब लोगों को बिजली मुफ़्त देंगे, सबके घर में नल के द्वारा जल पहुंचाएँगे, नौजवानों के लिए रोज़गार सृजित करेंगे। तीन करोड़ जो हमारी नारी शक्ति है, उसको करोड़पति दीदी बनाएँगे, लखपति दीदी बनाएँगे तो लोगों को भरोसा है। एक कारण ये है। चूँकि कांग्रेस में भगदड़ मची है तो उसका कारण ये है कि कांग्रेस जिस विचारधारा के लिए जानी जाती थी, वो कांग्रेस उस विचारधारा से, उन नीतियों से हट गई है। कांग्रेस में कभी जातिवाद को नहीं उभारा जाता था, संप्रदायवाद को नहीं उभारा जाता था, जो प्रारंभ हो गया है। अभी हाल ही में जो आध्यात्मिक फैसले लिए गए, चाहे वो अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन रहा हो, उसमें निमंत्रण पत्र को ठुकराने का, या भारतीय सेना के बारे में सवालिया निशान लगाने का, ये सारे वो फैसले हैं जिससे लोग निराश और हताश हो गए और कांग्रेस से अब लोगों को कोई उम्मीद नहीं बची है।
सर, एक स्वस्थ लोकतंत्र में विपक्ष बड़ा अहम होता है, लेकिन अब तो लगता है कि विपक्ष जैसी कोई चीज़ बचेगी नहीं।
देखिए, केवल विपक्ष में है इसलिए विरोध करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सकारात्मक विरोध होना चाहिए। अफसोस ये है कि केवल विरोध में दिखें इसलिए अनावश्यक विरोध किया जाता है और वो भी अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए विरोध किया जाता है। ये कदापि लोकतांत्रिक व्यवस्था में कम से कम हमारे देश में उचित नहीं है।
तो साफ तौर पर पचौरी जी का मानना है कि मोदी की गारंटी आज कहीं ना कहीं देश भर में विश्वास का पर्याय बन गई है और कांग्रेस की जो दुर्दशा हो रही है उसका एक बड़ा कारण कि वो अपनी नीतियों से हट गई है, अपनी लीक से हट गई है। MP BREAKING NEWS के लिए भोपाल से जितेंद्र यादव के साथ वीरेंद्र शर्मा।